Rahul Gandhi के मुद्दे पर लोकसभा में जबरदस्त हंगामा हुआ। विपक्ष ने सदन में नारेबाजी की और लोकसभा की कार्यवाही अब 27 मार्च तक के लिए स्थगित कर दी गई है। भारी हंगामे की वजह से कार्यवाही स्थगित की गई। फाइनेंस बिल 2023 लोकसभा में इसी के साथ पास भी हो गया है, लेकिन अब अगली जो लोकसभा की कार्यवाही होगी वो 27 मार्च हो, को होगी, क्योंकि 27 मार्च तक के लिए स्थगित कर दी गई है लोकसभा। काफी हंगामेदार आज का दिन रहा। राहुल गांधी के मुद्दे पर लोकसभा में जबरदस्त हंगामा देखने को मिला। विपक्ष ने सदन में नारेबाजी की है और नारेबाजी के बाद जिस तरीके का विरोध और प्रदर्शन देखने को मिला सदन के अंदर, उससे काफी हंगामा, उससे काफी खराब होती व्यवस्थाएँ नजर आई। फिलहाल भारी हंगामे के बीच फाइनेंस दो, बिल 2023 को पास किया गया। बीजेपी ने आज अपने सांसदों के लिए व्हिप जारी किया था और ऐसे में आज फाइनेंस बिल 2023 को पास कराना सबसे बड़ी चुनौती भी था हंगामे के बीच, लेकिन आज हंगामे के बीच इस बिल को पास कर दिया गया। फाइनेंस बिल 2023 पास होने से अब जो अगली कार्यवाही है वो 27 मार्च को होगी और सीधे तौर पर अगर देखा जाए तो अडानी का मामला, राहुल गांधी की सजा का मामला, कई ऐसे मामले हैं जिसको लेकर सदन में लगातार हंगामा चल रहा है।